नोट बंदी के दो साल हो चुके हैं विपक्स इसे काला दिवस बताते हुए इसे असफल साबित करने की कोशिश में लगा है लेकिन असल माईने में नोट बंदी के कई फाइदे हुए है और मोदी सरकार के न्यू इंडिया के सपने को साकार करने में मददकार साबित होगा देश कैसलेस एकॉनोमिक की और तेजी से बढ़ रहा है नोट बंदी के जन्ये मोदी सरकार की एक बड़ी कोशिश ये थी कि नकत लेंदेन पर विराम लगी और देश में भ्रष्टा चार और बिचॉनिये का खेल खत्म हो देश को गैसलेस एकॉनोमिक योर ले जाने की दिशा में मोदी सरकार को बड़ी काम्यावी मिली है नोट बंदी के दू साल बाद देश में होने वाले डिजिटल लेंदेन में काफी बढ़ोतरी हुई है इस साल अगस्त में देश में 244.8 एक करोड डिजिटल लेंदेन हुए यांकडा अक्टूबर 2016 से अब तक हुए डिजिटल लेंदेन में तीन गुना से अधिक की पढ़ोतरी को दिखाता है भीम, UPI, आधार आधारिक भुक्तान प्रनाली और रास्ट्रियल प्रोनिक टोल संग्रह यानी NETC डिजिटल भुक्तान के दंत्र को पूरी तरह बदल दिया है मंत्राले द्वारा जारी किये गए आँकणों के मुताबि अक्टूबर 2016 में 108.7 लाग करोड रुपय के डिजिटल लेंदेन खुए थे जबकि अगस्ट 2018 में यांकणा 88 प्रतिशत बढ़कर 204.86 लाग करोड रुपया हो गया मंत्राले द्वारा जारी बयान के मुताबि अक्टूबर 2016 में भीम और UPI अधारी लेंदेन की संख्या मात्र एक लाग तीन हजार थी डिजिटल लेंदेन होने वाले पैसों की रखम कुल 48 करोड रुपय थे लेकिन नोट बंदी के बाद इसमें तेजी से इज़ाफा हुआ अक्टूबर 2018 में भीम और UPI अधारी लेंदेन की संख्या बढ़कर 48.2 करोड रुपय गई और इस तवरान कुल 74,938.2 करोड रुपय का डिजिटल लेंदेन हुआ डिजिटल लेंदेन में हुए तेजी से इस प्रकार के इज़ाफे देश की अर्थ विवस्था के लिए अच्छे संकेत हैं यहीं नहीं डिजिटल लेंदेन में तेजी से हो रहे है ये इज़ाफे पियम मोदी के प्रष्टाचार और काले धनमुक्त भारत के सपने को भी साकार करने में मददगार साबित होगा